नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे indiamart Intermesh ltd के buyback के बारे में। इस वीडियो में कंपनी की ओर से अनाउंस की गई buyback के बारे में बात करेंगे, साथ साथ कंपनी का Fundamentalanalysis भी करेंगे और कंपनी के फाइनेंशियल नंबर को भी देखेंगे। सबसे पहले buyback की डिटेल को देख लेते हैं। तो कंपनी जो है टोटल 500 करोड़ का buyback करने जा रही है, जिसमें कंपनी कुल मिलाकर जो है बारह लाख पचास हजार शेयर को जो है buyback करेगी। और कंपनी की ओर से buyback का रूट भी डिसाइड किया गया है, जो कि टेंडर रूट ऑफर है, यानी कि जिसको भी अपने शेयर को buyback में बेचना है तो उनको अपने शेयर को जो है टेंडर करना होगा। कंपनी की ओर से buyback का प्राइस भी डिसाइड किया गया है, जो कि चार हजार रुपए पर शेयर के हिसाब से है। अगर इस प्राइस की आज की क्लोजिंग प्राइस से तुलना करते हैं तो कंपनी के शेयर का आज का करंट क्लोजिंग प्राइस जो है उनतीस सौ रुपए है। इस प्राइस से लगभग जो है कंपनी अड़तीस परसेंट प्रीमियम पर जो है अपने शेयर को buyback कर रही है और प्रत्येक शेयर पर आज के हिसाब से लगभग लगभग आपको जो है ग्यारह सौ रुपए का फायदा देखने को मिलेगा। कंपनी की ओर से अभी हाल फिलहाल में इसकी रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं की गई, क्योंकि कंपनी को जो अपने शेयर होल्डर से अप्रूवल लेना है। इसके अलावा यह buyback जो है total number of equity share का दो दशमलव जीरो चार परसेंट हिस्सा है। इसके बाद कंपनी का हिस्टोरिकल पी देख लेते हैं तो कंपनी का मीडियम पी जो है सत्तावन के आसपास है। वहीं कंपनी के करंट पी रेशियो की बात करें तो कंपनी का करंट पी रेशियो जो है तिरसठ के आसपास है, यानी कि कंपनी जो अपने मीडियम पी से थोड़ी सी महंगी वैल्यूएशन पे अभी हाल फिलहाल में ट्रेड कर रही है। इसके बाद कंपनी के फाइनेंशियल नंबर को देख लेते हैं तो पिछले पांच क्वार्टर में कंपनी के रेवेन्यू में जो है काफी जबरदस्त ग्रोथ देखने को मिली है, जिसमें लास्ट के मार्च के क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू जो है दो सौ उनसत्तर करोड़ रहा है। वहीं इसके अलावा कंपनी नेट प्रॉफिट की बात करें तो पिछले पांच क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है अनस्टेबल टाइप का रहा है, जिसमें लास्ट के मार्च के क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है छप्पन करोड़ रहा है। कंपनी के नेट प्रॉफिट की दिसंबर के क्वार्टर से तुलना करते हैं तो कंपनी नेट प्रॉफिट उस दिसंबर के क्वार्टर से लगभग लगभग आधा है। इसके बाद कंपनी रिटेल को देख लेते हैं तो कंपनी जो है ई कॉमर्स सेक्टर में आती है, इसमें कंपनी का मार्केट कैप जो है सत्रह हजार सात सौ करोड़ है, जिस कारण कंपनी जो है मिड कैप में आती है। कंपनी का पी रेशियो तिरसठ का है, वही कंपनी का price to book value ratio आठ दशमलव पांच, रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी का जो है साढ़े चौदह परसेंट है, वही कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है कंपनी का उन्नीस परसेंट है। कंपनी के ऊपर डेट की बात करें तो कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेट फ्री है। इसके बाद कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग को देख लेते हैं तो कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग जो है उनपचास परसेंट है, जिसमें से जीरो परसेंट प्लेज है। वहीं शेयर की फेस वैल्यू दस है और कंपनी जो है उन्नीस सौ निन्यानवे में फाउंड हुई थी और कंपनी के एमडी और सीईओ जो है दिनेश अग्रवाल है। ओवरऑल कंपनी के फंडामेंटल की बात करें तो कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, लेकिन थोड़ी सी महंगी भी है, जिसमें कंपनी नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो कंपनी का पी रेशियो काफी ज्यादा है। इसके अलावा कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है अनस्टेबल टाइप का दिख रहा है और कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी भी काफी कम है, जो कि लगभग लगभग बीस परसेंट से ऊपर तो होना ही चाहिए। बाकी अगर आपको वीडियो से वैल्यू मिली हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।